हर्याना की हर अप्डीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें स्टीवी हर्याना निजूज नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ गौरव कुमार पांडे कुरोना वाइरस के फैलते संक्रमन के कारण पूरे देश में 21 दिनों के लिए लौकडाउन है ऐसे में कई जगों से पलाएं तो कई जगों से चीजों के मनमाने दाम वसूलने की एक खबर तेज हो गई हैं कई जग है तो ऐसी भी है जहां लोग आने जाने के लिए खलत जानकारी देने से भी नहीं कतरा रहे हैं कोरोना आज खौफ का दूसरा नाम बन चुका है इससे बशने के लिए ही भारत सरकार ने लोगों को 21 दिनों तक घर में ही रहने की हिदायत दी दरसल सरकार कोरोना के चेन को तोड़ना चाहती है ताकि उसके बाद इसके बचाफ के बारे में सोचा जा सके लेकिन अब तक मिली जानकारी के मताबिक लोगडाउन में लोग कई तरह की चीज़ों को गलत अंजाम दे रहे हैं जिसे माहौल देखते हुए इंसानियत के खिलाफ माना जा सकता है हर्याना में कई जगों पर सबजिया मनमाने दामों पर बेची जा रही है एक ही शहर में अलग-अलग जगों पर सबजियों के दाम में काफी फर्क महसूस किया गया कहीं आलू के दाम 30 रुपे प्रति कीलो थे तो कहीं 40 रुपे कीलो मिर्ची में तो सीधे-सीधे 100 रुपे कीलो का फर्क महसूस किया गया करिया जी बूरी आदा सर्फ कि लोगों भी दा सर्फ ये भी आदा सर्फ ये चिंडा दस पालक पंदरां ऐसे तमाटर रहा जी तीस-चारीस नीप रहा है तमाटर कमा रहा है और सब चीज सस्ती है ये कादी चीज जो बार से न्यारी हो इमाहिए वहीं जरूरी सामान को लेने के लिए लोगों की भीड लगातार जारी है सरकार के आश्वासन के बावजूद लोग सामान लेने के लिए भीड जुटाते दिखाई दे रहे हैं हलंकि कई जगों पर पुलिस की मुस्तेदी की वज़ा से लोग किराना दुकानों और मेडिकल स्टोर्स पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते नजर आ रहे हैं अगर ये द्रिश्य हर जगा नहीं देखा जा सकता है कई राजियों से प्रवासी मजदूर अब अपने घरों की और पैदल ही निकल गए हैं कोई राजस्थान से आ रहा है तो कोई भारत के किसी और कोने से दरसल सभी काम बंद होने के बाद से प्रवासी मजदूरों के पास ना तो खाने का को इंतिजाम है और ना ही रहने का ऐसे ही कुछ मजदूर सुक्रवार को गोहाना में नजर आए जो जोतपुर से मुरादाबाद के लिए पैदल निकले हैं तर तर加फ का दो आणे मी बाद कर लिए कि असने को अगया एक चीज़ में पोणा फिछाय अ। कि भी कोशें नेक पर यूद ना पड़ा जोड़ virus जाना में मुरादाबाद और वह सर जहां पर रहते थे को रहते त хотя found animales यही नही रोहतक में कुछ ट्रक ड्राइवर हैं जो पिछले दो दिनों से फंसे हुए हैं और उन्हें अभी भी प्रशासन की तरफ से मदद का इंतजार है अधिश्या तो पिजाब नुमाल पर के जा रहे थी अभी रास्ते में दो दिन होगे जहीं खड़े हैं कोई खाने को नहीं पीने को नहीं बहुत परेशान है हम गौर्णमेट तो मेंती करते हैं जाड़े टैबना बरे भी को सुच्छ जावे खेप्या से मारे हैं हम लोग बह सरकार अपनी तरफ से बार-बार लोगों को यही कह रही है कि कोरोना को हराने के लिए फिलहाल लॉकडाउन ही एक मात परुपाय है वरना इस बीमारी की कड़ी को तोड़ना नामुम्किन होगा मगर सरकार की ओर से प्रवासी मजदूरों के लिए इंतजाम ना होने से मजदूरों के पास पलायन के लावा कोई रास्ता नहीं बचा लेकिन ऐसे में वो लोग जो लॉकडाउन का लंगन कर रहे हैं उन्हें समझने की जरुफ है कि इस बीमारी से बचने के लिए लॉकडाउन की तना जरूरी है क्योंकि कोरोना को हराने के लिए इसकी कड़ी को तोड़ना बहुत जादा जरूरी होगा विरो रिपोर्ट हर्याना नियूस तो कोरोना के खिलाफ लड़ाई इस वक्त पूरा देश लड़ रहा है लेकिन इन सब के बीच आकड़े बढ़ रहे हैं हाला कि उस तेजी से नहीं जिस तेजी से कई देशों में इस स्टेज के बाद देखा गया लेकिन हम सब को 21 दिनों के लॉक्डाउन का पालन करना है बहुत सावधानी से रहना है घरों में रहना है लेकिन कुछ लोग जो हीरो बनने के चकर में सड़क पर निकल रहे हैं वो महिलाएं जो अपने दरवाजे पर खड़े होकर महले की चार महिलाओं के साथ गप्पे लड़ा रही हैं वो लोग जो अपने च्छतों से लगते हुए च्छतों पर साथ खड़े होके बाते कर रहे हैं आप सबसे यही गुजारिश है कि कृपिया करके ये रिस्क नाले चुकि आप अगर खत्रे में होंगे तो आपकी वह से आपका परिवार आपकी वह से आपका पूरा एरिया और साथ ही साथ देश खत्रे में होगा तो कहीं प्रवासी मज़ूर पैदल निकल रहे हैं सड़कों पर और कहीं होम डिलेवरी के लिए प्रशाशन ने पूरी तरह से मुस्तैदी दिखानी शुरू कर दी है कि अब किसी भी तरह जिसे लोगों को बाहर निकलने की जरूरत नहीं है जिसको भी जरूरत होगी तो राशन घर पर ही पहुँचा दिया जाएगा चलिए महमानों किसे आपको रूबरू करवा देते हैं आमित नहरा साहब वरिष्ट पत्रकार हैं और कोरोना पर किताब भी लिख रहे हैं और बहुत जल्द शायद प्रकाशित भी करा दें तो वह हमारे साथ हैं डॉक्टर राहुल भारगव हेमेटोलोजिस्ट हैं डॉक् एक उदारन कि अगर लॉक्डाउन में घर है तो समय का कैसे इस्तमार किया जा सकता है जो आपके शौक है आपको लिखने का शौक था आप लिख रहे हैं किसी को बहुत लोग ऐसे होते हैं कि ठीक है कोई और प्रोफेशन में चले गए और लेकिन गाने का शौक था बच्मन मिला है इसको आप एक बून की तरह लें एक आप इसको उफार की तरह लें इसको यह ना ले कि आप ये उपर बोज आगया आपको काम नहीं करना इस तरह की चीजें इस क्या है कि आप प्रोफेशनल जो चीजें वह भी जारी रख सकते हैं आपने जैसे मेरा उदारन दिया तो मैं आजकल एक किताब लिखने में वैस्त हूं आपको मैं उसका टाइटल दिखाता हूं जो अपना जो 14 परेल तक का टाइम मिला है पूरे देश को तो उसको रचनात्वक कारियों में लगा सकते हैं और कहना कि हम तो बोर हो रहे हैं जी अमरबस करने के लिए कुछ काम नहीं है प्रेशर है तो इस तरह के भानेबाद इससे बहतर इसको प्रोडेक्टिव काम में इस हैं तो परतिवा का इस्तिमाल करें जो टाइम मिला है उसमें जी चलो अब आते हैं इसकी भानकता के बारे में कोरोना की एक बर पहले डॉक्टर साब से डॉक्टर राहूल आप से भी जानना चाहूंगा इस ये वक्त जो है बहुत लोग कह रहे हैं ये टाइम कैसे कटेगा इस दिन तो घर में रखे क्या करेंगे तो शौख पूरे कर सकते हैं इसके अलावा होम मिनिस्ट्री जो घर में महिलाए हैं उनको कभी छुट्टी नहीं मिलती है यूजियूली तो क्या ये किया जा सकता है कि घर में जो पुरुष हैं वो कहें कि वही चलो खाना आज मैं ब समय दिया है बैठ के चिंतन करने के लिए कि हम किस चीज के पीछे भाग रहे हैं हम सवाल यह पूछ रहे हैं कि हम क्या करें घर के इतने सारे कारे हैं जो आप कर सकते हैं आप जो पढ़ना चाहते थे आप अपना ग्यान बढ़ा सकते हैं आप टीवी देख सकते हैं तो environment है क्या आपने पौधे खिलते वे देखे नीचे क्या आपने वो शाम को रात में सितारे तारे सितारे देखे जो गुडगाओं की जमीन पे और आस्मान पे कितने सालों से नहीं दिख रहे थे तो इस कॉरोना वाइरस का सिर्फ खराबी चीज़ नहीं लाई है ये अच्छी चीज़े भी लाए है कि पॉल्यूशन की मातरा कम हो गई है फल फूट दिखने लगे है जो हरा कलर होता था पत सात्विक जीवन व्यतीत करते थे आज कॉरोना वाइरस ने हमें उसी स्टेज में लाके रख दिया है कि नॉर्मल खाना खाए सात्विक खाना खाए नवरात्रे में पूजा पार्ट करें और जीवन को अपना डिजिटल और बाकी चीज़ों से हटके अपना जीवन यापन क ठीक है डॉक्तर अजय गुपता भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं डॉक्त साब एक वाद हुता हिए कि ये इसको एक ब्रेक की तरह क्यों न देखें इससे क्या हमारा प्रेशर नहीं कम होगा घर में बैटकर जो लोग प्रेशर में इस दिन नों तो क्या करना है क्या इसस रहा करने की तहट भी देख सकते हैं इसको अपने घर में जो बीविया है उनको भी रहात दें उनको भी कहें कि हाँ ठीक है 21 दिनों का लॉक्डाउन है इसमें खाना मैं बना के दिखाता हूं देखे ऐसा है कि आपने लाख टकी की बात की है कि ये जो मच नीरिड ब्रेक है वो ज़रूर मिला है हम सबको क्योंकि हम कहीं ने करिये सब लोग प्रोफेशनल है कोई डॉप्टर है कोई इंजिनियर है कोई बिजनसमेन है सब लोग अपनी जिन्देगी की डौर में इतनी कि उनको फुर्सत नहीं मिलती सुबह जाते हैं शाम को आते हैं कई बार रात को भी जाना पड़ता है लाग जाना पड़ता है फिर वाफस आते हैं तो इस बीच जो अपने घरवाले हैं हमारे माता पीता है हमारे बीवी बच्चे हैं उनके साथ जो टाइम स्पेंड करने का जो मौका मिलता है वो बहुत कम मिलता है। और दूसरा जो आपने बताया कि जो कहते है कि शौक बड़ी चीज़ तो हर आदमी को अपना शौक पुरा करना चाहिए हमको यह मौकर नहीं जिस्ता है अपने शौक पूरे करने का तो जाहरे से बास है जो मच्छीजिट ब्रेक मिली है हमको अच्छा सोचना चाहिए अपने अपने शौक पूरा करना चाहिए अपनी परिवारों के साथ बैठके दो बाते करनी चाहिए और अब तो सरकार ने यह भी फैसला कर लिया कि कल से रामायण आएगा सुबह शाम वो रामायण जो किसी बिलकुल आपने देनी बूप के बात छेल ली है प्रसाद भारती में आ जो असी और नबे के डशक के टीवी सीरियल थे जैसे महाबारत है रमायण है इनका पुले प्रसारण किया जाए ताकि लोगों को भी वो पुरानी यादे ताजा हो जाए जब केवल दूर दर्शक नहीं एक मात्र बीवी का विकल्प होता था कोई केवल नहीं होता था हम सि कि अठाइस तारिक को जरूर बोका मिलेगा तो सुबह नौ बजे राग को नौ बजे रमायण जरूर देखिए नहरा साब यह जो रमायण वाली बात आई यह एक सफल और अच्छा प्रयोग होने जा रहा है क्योंकि घर में बैठे हैं लोग और वो कह रहे हैं कि करें क्या लीजे रमायण देखिए गरू मैं इसी बात को आगे बढ़ाऊंगा एक बहुत ही रोचक आपको किस्सा बताता हूं क्यों कि मैं किस्सा लिखने का शोकिन हूं मेरे पहली किताब भी किस्सों पर आधारीत है तो बहुत बढ़िया किस्सा में दर्शकों के साथ सेर करना चा होगा तो जैपरकाश नारायन जो थे वो आंदोलन की धुरी बने हुए थे जनता के अंदोलन की जनता उनके पीछे पागल थी वो जहां चाहते वहां पे बहुत बड़ी कर सकते थे तो उन्होंने उसी दोरान क्या हुआ कि दिल्ली में एक बहुत बड़ी रैली का आभान क कि फलाAST नीन हम वहाँ पर रैली करेंगे तो इंद्रा गान्दी ने पता हो क्या किया रैली को ये नहीं कि अम अनुमति नहीं देंगे या बलपरयोग किmosी में लोगों कुम烏 देंड्ट मांदी ने दूर दर्शन समाले इस दड़्जा लोग नि देंखने के लोग में रिली स्तलब पर जा नहीं पाएं तो इक अच्छी पहल को हैं यह लोगों को रोकने का पिर जर्याह What स्थ नहीं को जोग हैं लोग सोटेनों प्रिया सिरील होते हैं लोग फिल्म आप और ग Härने होते हैं है तो लोग वागगh लेकिन उसको छोड़ देते हैं अब कुरोना वाइरस पर आते हैं हम लोग डॉक्टर राहूल एक बात जो हम डे वन से डिबेट्स जब हम कर रहे हैं तो डिसकस कर रहे हैं कि टेमप्रेचर का इस पर असर होगा उस दिशा में बहुत सारी चीजें हम देख रहे हैं फेस्बू यह थोड़ा श्रितिल पड़ेगा देखिया हाथ कंगन को आर्सी किया यह बात समझना जरूरी है अभी तक किसी कंट्रियों में 35 टेमप्रेचर ही नहीं पहुंचा जिस जगह पे कॉरोना वाइरस का असर है वो नियुवर्क हो साथ डिग्री इटली में लंबार्डी हो बा माइजीरिया में क्यों नहीं है जहां पर टेमप्रेचर अभी 35 टेमप्रेचर है अल्रेडी तो यह आने वाला समय देखिए तीन महीने पुराना यह वाइरस तीन महीने पुराना है और हम चाहें कि आज ही हम सारी चीजेस के बारे में जान जाएंगे यह कहना मुश्किल है तो आने वाला समय इस देश में बताएगा कि जब यह 35 टिग्री पे धरती तपेगी तब वाइरस का क्या हलोगा और क्या हश्रोगा हम सब यह बैठे में क्योंगी देश में वी देश में शोद चल रहा है कि वाइरस का प्रकार व्यूर्मा प्र सुरूप क्या होगा रंग में रहनए वो फ्यूचर में होगा वह पांच अप्रिल को नपीज एगिए कि लॉपट डाउन है सरकार के दिया कि इह कोशिश कर रही है कि आपको ख्यांते की चीज भी चाहिए तो आप होम डिलिवरी करा लो हम उसकी व्यवस्ता करें लेकिन गल्यों में मुहलों में ऐसा दिख रहा है कि महिलाई इस समय का लुद्फ उठा रहे हैं घर के बाहर चार-चार का जुन बना के गपे मार रही हैं कई लोग कहीं बैठके ताश खेल रहे हैं यह कितना खतरनाक हो सकता है बच्चे गल्यों में साइकल चला रहे हैं कई जगों से क्रिकेट खिलने की भी खबरे आ रही हैं देखिए ऐसा है यह बात तो तैय है कि कम से कम दस दिन पहले और यह हफता या दस दिन पहले आपके चैनल के माध्यम से ही हमें बताया था बलकि पूरे चैनल जो स्ट्वी हराना न्यूस है आप आप लोगों नहीं और हम लोगों नहीं इसकी घोशना जेती कि दारह 144 तो बैख ही नहीं सकते हैं यह तो अब गयर कानूनी है रही बात किराने की दुकान पर तो आज मैं आज और कल मैं गया था और मैंने देखा भी था लेकिन अगर आप मेरी बात मानेंगे तो मैं बहुत अच्छा उदावन देना चाहता हूं कि जो किराने की दुकान मुझे जो मेंको 2-3 किराने के दुकान, छोटी दुकान थी दिखी, लेकिन उन्होंने रोर के उपर चौक से गोलदारा बना रखा था, एक गोलदारे और दूसरे गोलदारे के बीच बीच पे दो या 5 मिटर का गया था आगे बीचे, और वहांपर 4-5 लोग खड़े थे और सम लोग अपने गोलदारे में ख़रे थे उन्होंने मास्क लगा रखा था मैंने गारी अपनी पीछे पार की और पीछे चुपचे जाकर अराम से मैं ख़डा हो गया तो और मतलब अगर आप मुसे पुछेंगे तो 80% तो जो मुझे लोग थे जो किराने की दुकान पे दिखे वो नियम का पालन करते हैं दिखे थे और कही जगा जरूर मुझे चौराय पे जैसे एक चौराय पे मोची बैचता है तो वहाँ मुझे जरूर दिखा कि वहाँ पर तीन चार लोग बैठे हुए थे मुझे बोची के साथ और वो किस काम से बैठे हुए थे बोचकता है वो ताज शोल ले हो या क्या मतलब उसमें था लेकिन एक चीज मैंने जरूर देखी कि कुछ देर बाद पुलिस की वहाँ पर जीप आई साहरन था और जैसी वह साहरन बजा मतलब पता था कि गलत कर रहे हैं फिर भी जब तक प्लिस जंडा ना मारे तब तक हम नहीं सुखनेंगे बिलकुल तो कहीं न कहीं कहीं न कहीं ये प्रशाशन का थोड़ा सा जो सकती है वो होने पड़ेगी ठीक है नहरा साब हम देख रहे हैं कि चीन ने अब इसको कंट्रोल बहुत हद तक कर लिया है हिंदुस्तान में भी क्या लोगों को इस वक्त सबसे ज़्यादा समझने की जरूरत यही है कि आपकी एक व्यक्ति की मुर्खता से भी हम ये लड़ाई पूरी तरह से नहीं जीत पाएंगे क्योंकि मैं देख रहा हूं बच्चे साइकल चला रहे हैं गलियों में और बुज़ूर्गों को देख रहे हैं कई जगों से खबरे आ रही हैं कि बैटकर ताश किल रहे हैं महिनाएं कप पर लड़ा रही हैं अपने दरवाजे के बाहर निकल कर गरों आपने दो बात की इसमें एक तो यह कहा कि तोड़ रहे हैं मामला अनुशाशन तोड़ रहे हैं और दूसरे आपने बच्चों का विजिक्र किया तो आपको ध्यान हो जब पॉलियों अनुमूलन अभ्यान चलाए गया था उसके ब्रांड नेमेस्टर बनाया गया था अमिताब बच्चन को तो उनके पंच लाइन थी उसमें एक भी बच्चा चूट गया तो समझो सुरुक्षा चक्र चूट गया तो उसको यहां भी अप्लीगेबल है वही बात अगर एक फिवेक्ति ने अगर यह सुरुक्षा दारा तोड़ दिया तो समझे लो सत्यानास हो गया तो इसको समझने की जरूरत है उनीसों पिचैतर में जब अमर्जेंसी लगाई गई थी तो बहुत से विपक्सी नेताओं ने उसकी अलोचना की थी चलो हम उसके हम पॉलिटिकल उसमें एनलेसिस नहीं करते हैं लेकिन अटल भीहरी वाजपही ने उसको कहा था यह अन रहना है और यह को आगे फोलो करना यह 14 तक की बात मिने इंहिं हमें साफसपाई करनाहें वोर आगे भीot करना है हमें जो डिस्टेंस बनागे रखना रखना आगे रखना है कि किसी को जुकाम हो गया किसी ने कहीं चीक दिया या उसको खासी है तो ऐसा लग रहा है कि लोग उसको इस नजर से देख रहे हैं कि पता नहीं कितना बड़ा राक्षस यही है और यही सब को पहला रहा है तो इससे बचने के जरूरत है यह सीजन ही ऐसा है तो गौरब जी फिर आगे बढ़ हुआ तो इस समय में फ्लू के सिम्टम्स जो होते हैं खासी गले में खराश अगर हम देखें गरम पानी इसलिए है कि गले में खराश ना है जुखाम हो जाना रनिंग नोज होना और हलका बुखार होना यह फ्लू और कोविट के दोनों ओवरलापिंग सिम् इसी तरीके से कॉरना वारेस एक से दूसरें से तीसरे पहलता है आगर आगा घुल्वाणा का इसामपल दे आज भील वड़ा आपने शायद आधे लोगों ने भील बड़ा सुना नहीं होगा बहुत चोटी जगा जगह है एक डॉक्टर की गलती से एक डॉक्टर की गलती से पूरे भील बड़ा में आज एपी सेंटर बन गया तो ज़रूवत क्या है गौरव जी आपने कहाँ वो चार लोग आपने कहाँ पुलिस डंडे मार रही है सब चीजे वो गरीब आदमी पे सब चीजे लागू की ज रहें, नीचे क्रिकिट खेल रहें, साइकिल चला रहें, यह पिक्निक थोड़ी है, यह 21 दिन से 21 महीने का आपको लॉपडाउन करवाना है, क्या आपको मानते हैं कि धाई महीने वहान को लग गए? तो क्या देश धाई महीने तक लॉपडाउन के लिए तयार है? बुलिए दॉक्टर साथ बुलिए रॉक्ट साब एक याँ दो परिवार के लोग सस्पीशिस है कोरणा वायरस के तो उनके घरों के सामने लिखा जाता है कि इस होम इज अंडर कोरण टाइंड है ना यह कहीं कहीं लोकेशन पर आ रहा लिखावा तो उनमें से एक शक्स की यह जो दास्ता है वो मैं आज आपको बताना चाहता ह कि उनमें से दो परिवार के लोगों को शक है कि उनको कॉर्णा है या नहीं है क्योंकि उनको खांसी जुक्राम चल रहा है और उनकी कॉंटेक्स की हिस्ट्री ती जो लोग भार से आये थे लेकिन अभी पैस्ट की रिपोट में आई है कि वो कॉर्णा पॉजिटिव है या ब्रुद्ध की निकला देखने के लिए में तो उनके परोसियों ने उनको दह लिया कि वो क्छत की उपर रहे और आप मानोगे हुआ क्या उन्होंने उनकी पुलिस कम्प्लेंड कर दी कि हांस कॉर्णाईम में है और ये शक्स बहार निकलावा है तो वो शक्स अगर आपको सार होते हैं, हाथ बढ़ाने के लिए होते हैं, अगर हमारे भी हो सकता है, आज परोस में कोई positive case निकल सकता है, किसी को हो भी सकता है, तो बजाए कि ऐसा काम करें, हम police complaint कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, आपको इंसानियत के नाते उनका साथ दिना है, तो जो कुरुना से पीडिक लोग हैं या जो उनके साये में हैं, उनकी भुखदरी stories भी आ रही हैं सामने, आपको ये और हफ़ते या दस दिन में आपको ये साही कानिया इस न्यूज चैनल के माद्गम से आपके सामने भी आए चीक, जल्दी से, डॉक्तर राहूल कुछ कहरा चाहरा है, ये 21 महीने के पेन से मच लेस है, आज अगर हमने इसको सचेत नहीं हुए, तो एक कॉरोना वाइरस, अभी दूसरा पेपर पब्लिश हुआ है लैंसेट में आज, कि चाइना भी वहान में एक महीने, एक महीने तक अगर नहीं हुआ, तब सेकेंड वेव को बचा पाएंगे, तो आपको ये भी समझना जरूरी है, डॉक्तर रजे कि ये भारा पंद्रा दिन, इकिस दिन का पेंच जादा जरूरी है, रादा दिन लंबे समय के लिए, कि लोगों के अंदर एंपथी होने के लिए, एक दोस्ते के लिए, लेकिन डॉक्त साब ये भी तो है कि इस वक्त हर कोई इतना डरा हुआ, इतना सहमा हुआ है, कि वो ना चाहते हुए भी, वो किसी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहते, शायद इस वज़े से भी ऐसा हो, हला कि थोड़े इंपथी होनी चाहिए, एक छोटे से ब्रेक के लिए हम यहां रुकेंगे, ब्रेक के बाद जब लॉट कर आएंगे, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है, हम चर्चा कर रहे हैं कि कोरोना से जंग में आपकी क्या हुमी का होनी चाहिए, क्या भा बड़ी तादाद में वो अपने अपने होम टाउन्स या अपने अपने राज्यों के लिए रवाना हो रहे हैं अपने घरों के लिए यह कितना खतरनाक हो सकता है गुरू दोनों जी बात हैं खतरनाक तो हो इसकता है लेकिन इसके लिए क्या है कि परशाशन को आगे आना पड़ेगा पब्लिक ट्रांसपोर्ट में उनको भेज नहीं सकते क्योंकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में बस भेजेंगे रेल गाड़ी चलाएंगे तो फिर नजदीक आ जाएंगे अगरो पैदल जा रहे हैं तो अच्छा उप्शन है ठीक है ना लेकिन परशाशन उनके लिए यह तो करी चकता है और जो सौन से भी संस्था हैं जो कावड़ वाले होते हैं कावड़ के दिनों हम अगर पांस किलोमेटर दस किलोमेटर पे इस तरह के सीविर लगा दें और उन में से क्योंकि वह ज्यादा तर गाउं आप जा रहे हैं और गाउं में स्वास्त सुविधाई देश में कैसी हैं वहम और आप सब जानते हैं ऐसे में अगर उनमें से कोई कोरोना अपने साथ लेकर चला गया पर वहां सभालना कितना मुश्किल हो जाएगा तो क्या यह कोरोना के कैरियर तो नहीं है देखे गोरो हमारे पास हमारे देश में इतनी फैसलीटी नहीं है कि इतने ज्यादा लोगों का ओंदा स्पोर्ट पॉजिटिव कर दें और केस डिटेक्ट कर दें तो यह संभव नहीं है फिलाल तो यही संभव है किसी तरह उनको दूर रखा जाये है डिस्टेंसिंग जो सोसल डिस्टेंसिंग है आईसोलेशन है उसका ही किया जा सकता है मुझे नहीं लगता कि इतनी ज्यादा मातरा में हमारे पास कित हैं या डॉक्टर है परामेडिकल स्टाप है कि उस सभी का आव वो टेस्ट कर ले और दीकिए अभी डॉक्टर अजये गुप्ता जी ने एक बात कही जो उनके दोस्ते तो मुझे लगता है कि यह हाइपर एक्टिविटी है एक तरह से अतियुत तेजना अतियुत्सा पडोसियों का जो भी है उसे भी थोड़ा सा हमें बचना होगा एक्दम इसमें पैनिक क्रेटनी करना हमें यह तो चल है उसे पहले बता दे कि पढ़े लिखें लोग घी यह विमारी लेकर आए बिल्कुल बिल्कुल अचलों वह एक हम किसी पर आकशेप नहीं करते क्योंकि डबलुएच्चों ने भी यह का है कि जो विमारियां है खासकर वाइरल डिजीज उसमें किसी स्थान छेत्र और व्य से इसके साथ नहीं जोड़ सकते हैं तो हमें इस भावना का भी आदर करना है तो मैं किसा बता रहा तो 23 मार्च 2020 की बात है अभी चारो तरफ करोना करोना हो रहा था तो एर एसिया जो एक कंपनी है उसकी जो फ्लाइट थी वो पूना से दिल्ली आ रही थी तो पूना में व चीक मारने का आसर यह हुआ कि जो पाइलेट बैठा दा आगे कॉक्पिट में एमर्जेंसी एक एक जिट से कूद गया हो नीचे और जो स्लाइडिंग विंडो थी ना जब प्लेन दुर गटना ग्रिस्ट हो जाता है या एमर्जेंसी का कान होता है तो कोई तना वो एकदम घड़ड़द लगी कि पता नहीं किया हो गया तो उससे बचना चाहिए उसके बाद क्या हुआ कि पूरे प्लेन की पूरे प्लेन को और सभी यात्रियों की जाच की गई कि पोजीटिव थे या नहीं तो इस तरह की चीजों से बचना चाहिए कि कि एकदम चीजों को ध्यान में रखता होगा कि धिरे धिरे कंट्रोल में आएंगे अगर फिर से मजदूरों वाले उस पर वापस आए अगर तो क्या ठीक है सरकार ने लॉक्डाउन कर दिया और यह कह दिया कि जो जहां है वही रह जाए तो क्या यह सुनिश्चित करना भी ब सरकार के पास खाने के लिए चीज़े उपलब्द हैं या नहीं है यह सुनिश्चित करना भी बहुत बड़ी चुनौती होगी सरकार के लिए कि बहुत बड़ी तादात में और कई बार वह अनलिस्टेड होते हैं कि रिकॉर्ड नहीं होता है दिकत तो है और देखिए सरकार की मजबूरी आप समझिए कि सरकार के पास संसाधन कितने हैं मालिया पैसा है और फूड है खाद्य सामगरी है दवाईयां है सब चीज है लेकिन उसको सही तरह से वितरन करने के लिए आदमें भी चाहिए एक चैन भी चाहिए एक सिस्टम भी चाहिए करमचारी पहले ही कम ह सरकार जो है वो सरकारी करमचारी कमी से जूजरी है पहले ही हर डिपार्टमेंट में कम करमचारी है उनको भी अगर लगा दिया जाए तो हम कितना कवर कर पाएंगे इसमें क्या है गोरो सिर्फ सरकार के प्रों से नहीं बैठा जा सकता इसमें आम आदमी को भी आना आगे आ प्रवासी मज़ूर अगर यहां है तो उसको ऐसी नौबत ना आए कि घर की तरफ पैदल ही चला जाए सेकुड़ हजारों कि वह पैदल जाने के लिए तयार हो जाए देखे गरोब मुझे NCR मीडिया कलम ने देक्स बना रख तो मैं लगबग सभी साथियों से एक फीडबेक लेता हूं रोजाना दिन में दो तिन बार कि क्या चल रहा है तो एक चीज़ सामने आ रही है कि परशाशन जो है अपनी तरफ से कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहा है उनकी भी एक सीमाई है कि जो आदमे के हद होती है काम करने की और 24 घंटे काम नहीं कर सकता लेकिन जितना परशाशन से बन पा रहा है वो कर रहे हैं और इसमें यह है कि मानुए पहलो भी ध्यान में रखना पड़ेगा हमें लेकिन सबसे बड़ी बात मैं फिर वही कहूंग कि आम आदमी को आगे आना पड़ेगा साथीहाद बढ़ाना रेज जो आला गाना है उस पर अमल करना पड़ेगा ठीक है और इसके अलावा कई जगहों से जो यह लोग जो जा रहे हैं मजूर यह भी कह रहे हैं कई जगह पर मकान मालिक ने हमें कह दिया जी जाओ यहां रह अपील कर रहा है तो ऐसे मालिकों को मकान मालिकों को थोड़ा बड़ा दल दिखाने के जरूए थे बात वही आ जाती है कि मैंटो मैं वेरी करता आदमी से आदमी पर निरभर करता है कि वह इसको किस तरीके से ले मालिया कहीं पर बहुत ज्यादा है कई कमरे ऐसे हैं यहां जैसे गुड़गाओं में फरीदाबाद में नोईडा में वहां दस दस बारा बारा वेक्ति भी कठे रह रहे हैं तो हो सकता है मालिकों को यह डर हो कि इनके वापस में ना फैल जाए है अब उनकी भी बात ध्यान में रखें अगर कमरे में एक ही आदमी हो या एक ही ग्रू हाई है इसको ना समझ के हमें आदमियों को दूर दूर रखना है ठीक है ठीक है अब क्योंकि इस वक्त पुरे देश में डर भी है खौफ भी है तो क्या लोगों को सिम्मेदारी लेनी होगी जैसा हम और आप चर्जा कर रहे हैं कि भाई लिमिटेशन है प्रशाशन की भी अ हर वोनले वे हर वक्त नहीं हो सकती है तो अबहना जहाँ कि अपने बच्चों को हिदायाद है कि आप बाहर न जाये किади माबब की पने नहीं हो जाती और जो बच्चे हैं वो भी अपने पड़े वह बाहर न जाए कि वैस फरसा है गपनी देखे दो नहीं बात है इसमें तो अपने आप पे नियंतर्ण करना होगा, बच्चे तो बच्चे हैं, लेकिन उनको समझाना होगा, मालिया गली में चले भी जाएं, तो कम से कम दूसरे बच्चों के साथ बिलकुल भी न करीब आएं, थोड़ा बहुत घूम लिये, तो कोई ऐसी मुझे नहीं लगता यह दिक् हैं, तो एक आद बार तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, हम यह समझना होगा कि क्लोज कंटेक्ट से बचाना है हमें, बचना भी है और बचाना भी है, तो इसका हमें ख्याल रखना पड़ेगा, और दूसरी बात, अभी मैं आपको डेटा बताता हूँ, पूरे अभी तक का क केस हो चुके हैं, और इसमें टोटल 25,227 मोते हो चुकी है, ठीक है ना, और इस समय जो संक्रमित हैं, बहुत तो ठीक भी होगे न, वो टोटल संक्या है, 4,2146, और जो बिल्कुल ये हैं कि उनकी आलत कैसी है, उसके आप संक्या लीजिए, 3,81,84 व्यक्ति ऐसे हैं, जो सीरियस नहीं है, उस्पिटलाइजड तो हैं, इनकी संक्या 95%, 95% रोगी ऐसे हैं, जो होस्पिटल में तो एड्मिट हैं, लेकिन उनकी स्तीती चिंता जरक नहीं हैं, लेकिन 21,62 व्यक्ति ऐसे हैं, जो गंभी रूप से पीडित हैं, इसमें सीर इसमें क्रिटिकल होते हैं, एक तरह से माल लिया जाए, अगर इसमें भारत का देखा जाए डाटा, तो यहां पे कुल 863 इस रोग से गरशित पाए गए, जिसमें से 20 की डेथ हो चुकी है, और यहां पे कोई भी क्रिटिकल केस नहीं है, यह एक बड़ी रहत की बात है, अम हमें थोड़ सा अपने उपर पेसेंस रखना है, कि यहां पे स्थीती इतनी ज्यादा नहीं बिगडी है, लेकिन यह और ज्यादा ना बिगडे, इसके लिए हमें इसको हराना है, हराना कैसे है, एक दूसरे से दूर रहे के, साप सपाई करके, हाथ बार बार दो के, तो इन कर रहे होँ, नहीं कर रहे हों परधान मंतरी साम les, बाले सामने आ रहे हों, डॉक्टर सामने यहीं कह रहे है, भास एक ही चीज़ रहतना है, कि घर से बाहर नहीं निकले, जबतुक बहुत ज़्यादा जरूरत नहों बाहर निकले भी तो एक दाइरा मेंटेन करना आपको कि कम से कम दो मीटर के आसपास दूरी रखनी है एक दूसरे से भीड में नहीं जाना है किसी भीतर राशन के दुकान पर भीड अवाइड करें दूर खड़े हो जाएए नहरा साब एक आखरी सवाल जल्दी से जवाब दे आम आदमी का काम सिर्फ इतना है कि वो सरकार द्वारा जो जारी दिशा नर्देश हैं स्वास्ते सेवाब द्वारा जारी दिशा नर्देश हैं और चिकित्चा कर्मियों की जो हिदायते हैं उन पे शत परतिशत अमल करें और दूसरी बात अगर उनको लोकडाउन देखने का शोक है, जो घरों में कैद हैं लोग, तो वो किसी टीवी को देखें, अकबार पढ़ें, अकबार के डिजिटल एडिशन देखें, बेतर ये है कि घर पे रहें, अपनी आखों से नहीं देखने के तो चलेगा, बिल्कुल, बिल्कुल, क्यूंकि आगे दुनिया देखने के लिए बचना है, तो अपनी आखों से देखना आवर्ड करिया, ये ऐसा युद्ध है, जिसमें दर्शक को भी गोली लग सकती है, चलिए, बहुत शुक्रे आपका, निवासाब, तो कोरोना की खिलाफ इस लड़ाई में आप भी सरकार का साथ दे, देश का साथ दे, घर से बाहर ना निकलें, एक दूसरे से दूरी मेंटेन करें, तो आप देखेंगे कि हम बहुत जल्द हिंदुस्तान से कोरोना को हरा कर भगा देंगे, फिलाल इतना ही, इजाज़त दीचे, नमस्कार बहुत आप देखेंगे, जमस्कार देखेंगे, टो आपस देखेंगे, एक देखेंगे, टीक haw